हेलो फ्रेंट्स वेल्कम बेक टो में चैनल मनीशा नेजरल व्लोग्स और आज मैं आप लोशा शेयर करने वाली हूं एवर हूध एप्रिकोट और वयलेट स्क्रब के रिव्यू सबसे चाहिए आपर हैं तो यह 50 ग्राम का प्रेंट्स और इसका प्राइज ऐसेवन रूपीज है कि इसके कंसिस्टेंसी बहुत ही क्रीमी है और इसकी जो एक्सपोलीटिंग पार्टिकल से वह बहुत ही कम है अब लोग देख सकते हैं जब मैं इसे इपनी फेस पर देमो करके दिखाऊंगी तो आपको अच्छे समझ में आ जाएगा और एवर यह तो वालनट स्क्रब है वो भी हमारे ब्लैक हैट्स और वाइट हैट्स को रिमूफ करता है और इसका 50 ग्राम का पैक आता है और यह 76 रूपीस की आरांड आपको मि मिल जाएगा मार्केट में और इसकी कंसिस्टेंसी आप लोग देख सकते हैं फ्रेंट्स बहुत ही ठेक है और इसकी एक्सपोलेटिंग पार्टिकल से वह बहुत ही ज्यादा है और बहुत ही हार्ड है हमारे स्किन पर इससे हमारे वाइट है और ब्लैक है बहुत अच्छी तरीके से रिमूव होंगे, friends. तो चली, friends, दी, दोनों scrub को अपने फेस पे में डेमो करके आपको दिखाती हूँ. दी, आपको स्क्रब करने से पहले हमें अपने फेस को बहुत है अच्छे तरीके से लुक फॉर्म वाटर से क्लीन कर लेना है, friends. अबर यूद अप्रिकोट स्क्रब को इसे फिंगर की हैपसे अपने फेस पे मैं अपलाई कर ले रही हूं और इसे सरकुलर मोशन पे अपनी फेस पे हमें जैंटली मसाज करना है फ्रेंज apricot scrub जो है वो बहुत क्रीमी फील हो रहा है friends उसके जो exfoliating particles वो बहुत कम है और हमारे skin पे बहुत क्रीमी फील हो रहा है अब लोग देख सकते हैं friends इसे तो हमारे dark dead skin cells और white heads black heads बिल्कुल भी remove नहीं होंगे friends तो इसमें आप अपने पैसे को बिल्कुल भी waste मत कीजिएगा इसे मैं एक wet towel से clean कर ले रही हूँ इससे कोई ज्यादा अच्छा results नहीं आया है मेरे face पे और नहीं इससे मेरे कोई dead skin cells और dead head और black heads remove हुए है friends आप लोग देख सकते हैं तो मुझे ये प्रिकोट scrub बिल्कुल भी पसंद नहीं आया है friends तो second scrub की बात कर लेते हैं वो है ever youth का walnut scrub और इसे भी अपने face पे मैं अच्छे से apply कर ले रही हूँ और इसकी consistency आप देख सकते हैं friends कितनी hard है friend और इसकी जो exfoliating particles है वो बहुत ही ज्यादा है और बहुत ही hard है हमारे skin पे इसे अच्छे से हमें अपने nose पे और lips पे apply करना है क्योंकि ज्यादा जो white heads और black heads होते हैं वो हमारे nose पे होते हैं friends इसे hardly नहीं बहुत ही gently use करना है मैंने इस सारे वीडियो अपने window के सामने बैठ के shoot किया friends ताकि आप लोगों को मैं अच्छे से demo दे सकूँ मैंने आपको कोई artificial light यूज नहीं किया है friends इसे एक wet towel से clean कर ले रही हूँ आप लोग देख सकते हैं friends तो जो walnut scrub है उसे मेरे face पे कितना अच्छा results आया है इसे मेरे face पे एक glow आया है और जो मेरे black heads है वो बहुत ही अच्छे तरीके से remove हुए है friends अगर आपको इस क्रब पे इंवेस्ट करना चाहते हैं friends तो आप walnut average walnut scrub को ले सकते हैं friends यह बहुत ही अच्छा scrub है और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज से मेरे चैनल को subscribe किजिएगा और bell icon को जरूर प्रेस किजिएगा ताकि मेरी अगली वीडियो की notification आप तक पहुँच पाए और मेरी तरब से वह average walnut scrub को big thumbs up है friends